मुक्यमंत्री वुपेश बगेल ने आदिवासिय आरक्षन के मुद्दे को लेकर विधान सभा का विशेश सत्र आहूत करने का प्रस्ताव विधान सभा अध्यक्ष डॉक्टर चरंडास महंत को भीजा है इसमें उन्होंने आगामी 1 और 2 दिसंबर को विधान सभा का विशेश सत्र बुलाए जाने का आग्रह किया है इस संबन्द में कॉंग्रेस प्रवक्टा सुशील आनंद शुकला ने कहा है कि 36 कर सरकार आदिवासियों को 32 फीजदी आरक्षन देने के लिए प्रतिबद्ध है सरकार ने इस मुद्दे को लेकर विधान सभा का विशेश सत्र बुलाने का प्रस्ताव भीजा है कांग्रेस की सरकार आदिवासियों को 32 फीजदी आरक्षन देने के लिए प्रतिबद्ध है इस संबन्द में मुख्रमंतिशी भूपेश बगेर ने माननी विधान सभा ध्यक्ष स्री चरंदास महंतर जी को एक पत्र दिखा है कि विधान सभा का बेशेश सत्र एक और दो दिसंबर को बुलाया जाए ताकि आदिवासियों के आरक्षन को यथावत रखा जाए कांग्रेस की सरकार हमेशा से प्रतिबद रही है कि इस समाज की जितनी आवादी है उस समाज को समयधानिक आदात में उसका हक मिलना चाहिए इस बेज मुख्यमंत्री ने आदिवासी समाज को भरोसा दिलाया है कि राज्य सरकार उन्हें 32 प्रतिशत आरक्षन का लाब दिलाने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है महराष्ट तमिलनाडू और करनाटक में आरक्षन की विदेक स्थिती का अध्यायन करने के लिए 36 गड़ शासन की ओर से वरिष्ट अधिकारियों और समाजिक कारिकरताओं का एक दल जल्द ही इन राज्यों में जाएगा